अमेरिका की चुनोती को चैलेंज करने के बाद अब लगता है कि इसराइल के बुरे दिन शुरू हो गए है अभी तक इसराइल गाजा पटी में हमास के लडाकों पर हमले कर रहा था तो उसके पीछे अमेरिका की ताकत थी इसराइल पर अमेरिका का हाथ होने की वज़े से इराग के कई समुख बहुत खुल कर इसराइल के खिलाफ आपरेशन नहीं पर रहे थे लेकिन अमेरिका के हाल के एक बयान ने इसराइल के विरोधियों को ताकत दे दे दिया दरसल कुछ दिर पहले ही अमेरिका ने इसराइल को चेतावनी दी थी कि वो गाजा में आंग लोगों का नर्स मिलाब न करे नहीं तो अमेरिका उसे मदद देना बंद कर देगा इसके जवाब में इसराइल ने कहा कि अमेरिका मदद बंद कर देगा तब भी वो रुकने वाला नहीं है उसके पास हत्यार और लगने की इक्षमता है इससे इसराइल के विरोधियों को साफ इशारा मिल गया कि अब अमेरिका उस तरह से इस्राइल का साथ नहीं देगा जैसा कि अभी तक दे रहा था इस पूरे घटना करम के बाद जैसे जैसे इस्राइल गाजा में अपनी कुरूरता बढ़ाता जा रहा है अब उसे इराकी इसलामी रेजिटन्स का उसी भाशा में जवाब ही मिल रहा है इराकी समू ने फिलिस्टीनिक शित्रों में ऑपरेशन अल अरकाब शुरू कर दिया है इस ऑपरेशन के तहट इराकी समू ने इसराइली कबजे वाले वाडी अरीहा और वीगल सावे के पूरु मेस्तित निवातिम एर्वेस में महत्वपूर लक्षयों को निशाना बनाया है इस समू द्वारा जारी एक बयान के नुसार आपरेशन अल अरकाब के तहट इसराइल द्वारा कबजाए गए इलाकों में प्रूज मिसाईलों से हमला किया गया है समू का कहना है कि निर्दोष महिलाओं और बच्चो सहित फिलिस्तिमी नाजिकों पर इसराइल द्वारा किये गए अत्याचार और उनके नरसंगार के जवाब में यह अभियान चलाया गया है समू ने हाइफा और रिफाइनरी पर गुरुवार को ताजा ड्रोन हमला किया है इससे पहले बुद्वार को इस समू ने ड्रोन के जरीए दक्षणी कबजे वाले फिलिस्तिम में उम अल रशरश या इलाट में एक सेनिठी गाने को निशाना बनाया सूत्रों के मताबिब हमले के लिए समू ने अल अर्फाद आद्मुगादी ड्रोन का इस्तमाल किया दूसरे ड्रोन के बारे में अभी जानकारी नहीं मिल सकी है ये नया अभियान शुरू करने से पहले इराकी समू ने इसराइली निवातिम एर्बेस पर लगतार निशाना सादा है इस एर्बेस पर सबसे लिटेस हमला 9 मई को हुआ था जिस तरह से इसराइल के खिलाफ हमने बढ़ रहे हैं तो हो सकता है कि अब उसे अपनी उस गलती का पच्तावा हो जो उसने अमेरिका की चनौती को चैलेंज करके किया हाला कि आगे युद्ध की दिश्रा क्या होगी क्या फिर इसराइल को घिरता देख अमेरिका वापस इसराइल का साथ देगा इसके जवाब के लिए युद्ध में शामिल देशों और सम्हों के अगले कदम का इंतिजार करना होगा क्या हुआ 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 है